प्रदेज में स्वाइन फ्लू का कहर लगातार जारी है। जोदपूर में स्वाइन फ्लू को लेकर विवस्थाओं की समिक्षा को लेकर आज जीला कलेक्टर डॉक्टर रवी सूरपूर ने चिकित्सा एवं स्वास्त विभाग और मेडिकल कॉले से जुड़े एस्पतालों क प्रशासन के साथ बैठ अगली जोरान जीला कलेक्टर ने जोदपूर और संभाग में इस सीजन में सामने आए स्वाइन फ्लू रोग्यों के इलाज और मौतों के बारे में फीडबेक लिया साथ ही इसके इलाज और दवायों की वेवस्था के साथ ही अब इस मामले में चिकटसा विभाग द्वारा किये गए प्रयास के बारे में भी विस्तार से चर्चा की जील्ख कलेक्टर ने संबंदित विभागों की अधिकारियों को इस दिशा में उच्छित कारेवाही करने की साथ ही स्वाइन फ्लू के प्रतिश जागरूकता को लेकर किए गए प्रयासों पर भी चर्चा कर संबंदित अधिकारियों को जरूरी दिशा नर देश दिए इस सीजान वे स्वाइन फ्लू के कारण जोदपूर में 12 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है इसका प्रसंदेश नहीं लेक हो आख आख लोगा उसका प्रसंदेश से अधिक राचे है। 61 सर्ट एक अब ड्रूद नहीं जोड चुकी है। 26 को आया है लिटी सेवाइब अन वेटी से को डिपोगे का उस से पहले पुछले पोलीच होगे है। यह एए भूसकी होगी लाइ मिख्या